नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमन खन्ना हुमियोपेति क्लीनिक में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों, आज हम बात करेंगे गॉइटर के विशे में यानि गेंगे के विशे में और आपको बताएंगे इसकी दसकारकर होंगे उपेतिक दमाएं गॉइटर हिंदुस्तान में अब विकास के साथ थोड़ा सा कम फैलता यानि यहां जो गले में आपको बहुत लोगों के स्वेलिंग दिखती है वहाँ कम लोगों को होती है लेकिन आज भी होती है आयोडीन डिफिशेंसी काफी हद तक नमक से कम हो गई जो आज कल के नमक आते हैं पैक्ट वाले लेकिन फिर भी बहुत लोगों को यह होती है तो आज हम बताएंगे आपको होमियोपेति में गॉइटर यानि घिंगा को सही करने की 10 कारगर होमियोपेतिक दमाएं सबसे पहले साथियों जान लेते हैं गिंगा होता क्या है ृघंगाths यानि गॉइटर जब आपका थाई्राइड ग्लैंड होता है ुष में सूजन आ जाती इंफ्लमेशन आ जाता है तो उस condition में आपके यहाँ यहाँ पे एक सूजन आ जाती है, स्वेलिंग आ जाती है, बाहर से वो manifest होने लगती है आपकी इस garden के आगे की तरब, वही स्थिती को goiter कहते है goiter सात्यों वहाँ स्थिती होती है, जब आपके thyroid gland थोड़ा बढ़ जाता है, enlarge हो जाता है और यहाँ बाहर आपको नेक से बाहर बाहर की तरब protrude होना दिखने लगता है इसी स्थिती को, इस enlarge thyroid gland की स्थिती को goiter यानि की घेंगा कहते है यहाँ आम तोर पर harmless होता है, आपको नुकसान नहीं पहुचाता है लेकिन जब यह ज़्यादा बढ़ा होता है तो आपकी swallowing में तकलीफ करता है और painful भी होने लगता है और cosmetically तो यहाँ बुरा लगता ही है क्योंकि हिंदुस्तान में एक आदत है, हर आदमी खुद परिसान हो, लेकिन दूसरे को टोकता है जरूर है उसको नहीं छोड़ता, तो इसको ठीक होना चाहिए और मैं आपको बताऊँगा इसको ठीक करने की कारगर दमाए बात कर लेते हैं सातियोज के symptoms की, goiter के symptoms की, घेंगे के symptoms की घेंगा पहला symptom तो यही है कि आपको बहरी दिख रहा है कि थाराइट लाइन आपका बढ़ गया है तूसरा symptom आपको कुछ भी निगलने में दिक्कत होने लगती है, आपको खासी आने लगती है आपको गले में कुछ अटका फसा लगता है और आपको निगलने में कुछ भी तकलीफ होती है और आपकी आवास थोड़ी भारी हो जाती है, चेंज हो जाती है और इस तरह कि अगर symptoms होते हैं, तो यह ही घेंगे के symptoms हैं बात कर लेते हैं सातियों घेंगा यानि गॉटर के कारणों की गॉटर यानि किया जो ग्रोथ हो जाती है इसके बहुत सारे कारण होते हैं जिसमें सबसे प्रमुक कारण है सातियों आयोडीन डिफिशिंसी जब आपके आयोडीन की डिफिशिंसी होती है तो आपका thyroid gland swell कर जाता है, enlarge हो जाता है और वहाँ आपको manifestation होता है goiter के form में तो iodine deficiencies का सबसे important cause होता है दूसरा इसका बहुत important cause होता है autoimmune disorders autoimmune disorder में एक important बात आती है hypotherodism जब आपका thyroid कम काम करने लगता है तो फिर आपको जो body का system होता है mechanism होता है वो और ज्यादा thyroid hormone secret करने के लिए आपके thyroid gland को और ज्यादा work कराता है उस इस्तिती में उस lower levels को hormone के thyroxine के lower level को बढ़ाने के लिए जब आपका जो mechanism है body का self regulating mechanism वो ज्यादा hormone secret करने का thyroid से प्यास करता है तो उस condition में आपका thyroid gland swell कर जाता है या hypothyroidism में होता है इसमें होता क्या है जो Hashimoto disease एक टर्माती है इसमें आपको सारी terms familiar होनी चाहिए Hashimoto disease में आपका जो autoimmune system होता है वो swim उसी के जो अपने receptor cell होते swim वो जो है आपके thyroid को नुकसान पहुचाने लगती है और hypothyroidism में Hashimoto disease हो जाता है और आपका thyroid gland enlarged हो जाता है तीसरा एक जो condition आती है जो कि आपको goiter बना देती है आपके thyroid gland को enlarge कर देती है वो है hyperthyroidism hyperthyroidism वो condition होती है जब आपके secretions जादा होने लगते हैं हार्मोन के आपके thyroid gland से और जो आपके body का immune system होता है वहाँ cells को destroy करने लगता है thyroid के ताकि secretion कम हो इसको कहते हैं grave disease तो ये grave disease जब हो जाता है तो वो destroy करने लगता है और destroy करने पे जो है आपके thyroid inflamed हो जाता है और inflamed होने पे वो swell और फिर enlarge हो जाता है तो यहाँ भी एक कारण है goiter का इसके अलावा तमाम अन्य कारण है जिसमें की smoking है तमाम physiological कारण होते हैं जो नहीं लेकिन प्रमुकता से कारण यही होते है आपका iodine deficiency, hyperthidism या hypothyidism अब साथियों बताते आपको homeopathic से खेंगे यानि goiter को खतम करने की 10 कारण होमियोपेथिक दवाएं दवाएं बताने से पहले साथियों फिर आपको बता दे हर भार की तरह कि यहाँ दवाएं आपकी जानकारी के लिए हैं कोई भी दवा self-medication ना करें किसी कुसल की सक्त से prescribe कर आके ही दवा ले ताकि जो दवाओं की भीनता है symptom की वहाँ effect आपका neutralize हो जाए यहाँ सारी दवाए जो बताई जा रहे हैं जरूरी ही नहीं कि यह आपके लिए भी उत्ती ही मुफीद हो जैस्ता symptom चलते हैं साथियों बताते हैं आपको हमियोपेथि में गोईटर को ठीक करने की दसकारगार दवाए पहली दवा साथियों हमियोपेथि में जो गोईटर को ठीक करने की नंबर एक दवा है वहाँ है आयोडम आयोडम एक हजार पावर में तीन खुराग पच-पच मुनिट के फासले पर वीकली आप उस मरीश को दे सकते हैं जिसको की गोईटर यानि घेंगा हो गया हो वहाँ बहुत खा रहा हो लेकिन दुबला रहा हो उसका बजन ना बढ़ रहा हो बहुत इंपलसिव यानि गुस्ये वाला हो गया हो उसकी जरा सा चलता हो दिल की धड़कन बहुत तेज हो जाती हो और बहुत एक्स्ट्रा वर्ट टाइप लेक्ती हो गया हो यहाँ कंडिशन अगर पाई उसके शरीर बहुत गरम रहता उसको गर्मी बहुत लगती हो अगर यहाँ कंडिशन उसमें पाई जा रही हो और फीमेल में पीरियड ना होता हो यहां सिंटम अगर हो तो उस मरीज के गॉइटर के उस मरीज के लिए सबसे कारगर दबा आयोड़म है इसको आप 1-3 खुराग 5-5 मिट के फासले पर वीकली दे कर लाप पा सकते हैं एक कंडिशन साथियों गॉइटर में आती है कि आपके गॉइटर तो हाई है साथ में आपको भारी वीक्नेस हो गई इतनी भारी कि आपके अंक्ल से लेके कुछ करें हाथ पैट जवाब दे गए अगर वहां सिंटम आपने वाहां सोच भावना आप में आ जाए तो उसको ठीक करने की हुमियोपैथी में बहुत कारगर दवा नेट्रम कार्बोनिकम है आप नेट्रम कार्बोनिकम दो सो पावर में दो दो बून दिन में तीन बार ले सकते हैं आप देखेंगे कि आपका वीक्नेस है वहां भी खतम हो गई और आपको ताकत आ गई पिर एक कंडिशन आत रहे हो आपका वेट गेन हो रहा हो आप फ्लैबी हो रहे हो तो आपको ठीक करने की होमियोपैथी में कोईटर को ठीक करने की होमियोपैथी में बहुत कारगर दवा कल्केरिया कार्बोनिकम है आप कल्केरिया कार्ब थर्टी दो दो बून दिन में तीन बार ले ले आप दे जो कलके दिया कार्म का पेशेंट इसको कोल्ड से सर्थी से बहुत ज़्यादा लगती है उन चीजों से आपके दिक्कत से आप बच गए और आपका गॉटर भी ठीक होने लगा गॉटर भी जाने लगा एक कंडिशन साथियों आती है गॉटर में कि आपके गॉटर है गेंगा हो और आपके हाइस का प्रिटूजन हो रहा और साथ में आपको गॉटर हो तो इस कंडिशन में आपके गॉटर को ठीक करने की सबसे कारगरदवा है थायरोडिनम आप थायरोडिनम 3x पावर में दो-दो टैबलेट दिन में तीन बार ले ले आप देखेंगे कि आपका इहा गॉटर में कि मरीज को आईबॉल्स का प्रिटूजन होने लगा उनको गॉटर है आप घेंगा है और उनको आईबॉल्स का प्रिटूजन होने लगा और मरीज बहुत दुबला पतला होने लगा उसका वेट लॉस होने लगा उसको गरम बहुत लगता है तो उसको ठीक करने की हो में पैथी में बहुत अच्छी दवा है नेट्रम्यूर आप नेट्रम्यूर एटिकम वन एम पावर की दीन कुराग पच्पच मिट के फासले पर वीकली उस कंडिशन में ले ले जब आपको नमक खाना बहुत पसंद होता हो नमक आप मीटे के मुकाबले प्रिफर करते हो आपका वेत लौस हो रहा हो आप दूबले पतल भी कह रहे हो आपको गुस्सा बहुत आता हो और आपके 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 दिल की धड़कन बहुत हो तो अगर यहां कंडिशन आप में है कि आपके स्वेटिंग बहुत हो रही है और आपके परस्प आप देखेंगे कि इससे आपके हर्ड की जो पैल्पिटेशन है वो भी रिलीव हो गया और आपका अन्वांटेट पसीन आना एक्स्ट्रा स्वेटिंग होना भी कम हो गया और आपका गॉइटर भी ठीक होने लगा आपकी स्थिति आती है साथियों गॉइटर में जब आपको घेंगा तो बढ़ा हुआ है लेकिन ना उससे कोई फरक पढ़ रहा है मतलब ना उससे आपका बाडी फंक्शन कम हो रहा है ना बाडी फंक्शन बढ़ रहा है और आप बिल्कु सामान बने लेकिन आपके घेंगा यानि गॉइटर है इसको सिंपल गॉइटर कहते है इसको ठीक करने की होमियोपैती में बहुत कारगर दबाए है जो आपको लाब दे सकती है इस संखला की साथ क्यों तीन दबाए है पहली दबाए फ्यूकस वैसिकुलोसस उस इस्थिति में सिंपल गॉइटर में बहुत का जब कि मरीज जो है वो उबीज हो मोटा हो तो फ्यूकस वैसी कुलोसर देने से उसका मुटापा भी कम हो जाएगा और उसका यहां जो गेंगा है जो सिंपल गॉइटर के तहत है वहां भी चला जाएगा दूसी दवास आती हो इसी कंडिशन की है कलकेरिया आयोड कलकेरिया का आयोड थर्टी दो दो बूद आप दिन में तीन बार आप उससी में दे सकते हैं कि जब मरीज के गरम बहुत लग रहा हो उसको गरमी महसूस हो रही हो और उसका थोड़ा-थोड़ा सा वेट लॉस होने लगे तो उसकी सबसे मुफीत दवा कलकेरिया आयोड है एक साथियों स्थिती आती है कि जब आपके गॉइटर काफी बढ़ गया हो और वहाँ सक्त हो अगर वहाँ सक्त है तो उसको सौफ्ट करने की और कहीं कहीं पर मैं कहूंगा मेलिगनिंसी तक ठीक करने की होमियोपैथी में बहुत कारकर दवा कॉनियम मैकुलेटम है आप कॉनियम मैक वन सक्त गेंगा है वहाँ मुलाइम पड़ गया और जब वहाँ मुलाइम पड़ेगा तो धीरे-धीरे डिसाल भी होगा दवा इसकी है कॉनियम मैक और तीसी कंडिशन जो साथियों इसमें आती है सिंपल गॉइटर में वहाँ है कि आपका जो यह गेंगा यानि कि जो गॉइटर है वहाँ बहुत सक्त हो गया और पत्थर जैसा सक्त हो गया अगर वहाँ इस्तिति है आपको सिंपल गॉइटर में तो इसको ठीक करने की होमियोपैथी में सबसे कारगरदम आप ब्रोमियम है आप ब्रोमियम 30-25 दिन में 3 बार लेके उस कंडिशन से अपने को छ इसको ठीक करने की होमियोपैथी में बहुत कारगर दवाएं और यहां दवाएं आपको पूर्तियार सही कर देंगी इसमें की एक दवा का दिक्र हो चुका है आयोडम दूसरी दवा है लाइको पस तीसी दवा है नैट्रम्यूर और चौथी दवा है कलके दिया आयोड यहां दवाएं आप शिम्टम वाइज लेकर इस टॉक्सिक गॉइटर को खतम कर सकते हैं मैं चाहता हूं सारी टम्स आपको इंट्रड्यूस कर दूँ ताकि आप कभी कोई आपके सामने आये तो आप बातों को समझ सकें एक कंडिशन साति हो आती है this thyroid glad में इसका नाम है thyroiditis thyroiditis में होता क्या है आपका thyroid inflame हो जाता है और thyroid inflame होने के साथ आपके बाडी के metabolic functions disturb हो जाते हैं इसको भी ठीक करने की homeopathic में बहुत कारगर दवाय है जिसमें की प्रमुक रूप से कलकेरिया कार, लाइकोपोडियम, थाइरोडिनम, जलसीमियम और प्रोमियम है यहाँ दवाएं आप सिंटम के हिसाब से लेकर थाइरोडाइटिस को भी होमियोपैथी में कारगर रूप से ठीक कर सकते हैं यह साथियों कोई दवाएं थी आपके गौइटर यानि घेंगे को ठीक करने के लिए मैं आपको फिर से एक बार कहना चाहूंगा कि दवाएं आपके एजुकेशन के लिए आपकी जानकारी के लिए हैं कि हुमियोपैथी काम करती है लेकिन कोई भी दवा बिना किसी कुशलती के सक्से पूछे ना ले क्योंकि दवा और सिम्टम आपके इसाब से आपके लिए भीन हो सकते हैं अगर साथियों आपके मन में कोई क्वरी हो तो आप कमेंट पॉर्षन में अपने कुश्चिं को रेज कर सकते हैं या हमारे WhatsApp नमबर 94-95-786-300-C4 को WhatsApp कर सकते हैं, आपको संतो जवाब देने का प्रयास किया जाएगा, अगर सातियों आपको हमारे यहाँ प्रयास अच्छा लगा हो, आपको होमियोपेथी को आपके करीम लाने का, आपको दवाओं की जनकारी देने का तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, अपने इस वीडियो को शेर करिएगा, अपने चैनल को भी शेर करिएगा, और बेल नोटिफिकेशन बटन को क्लिक करके, हमारे नए-ने वीडियो सबसे पहले प्राम्ट करते रहेगा, आपका हमारे साथ इती दे रेने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद किया दो इती बहुत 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 झाते रेने के लिए बहुत बहुत